हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी satvik roti आप अपने घर पर किस तरीके से बना सकते हैं, satvik roti की रेसिपी क्या है।
तो इसे बनाने के लिए हमें एक चुकंदर चाहिए जिसे हम इस तरीके से पीसेस में कट कर लेंगे। पीसेस में कट किए हुए चुकंदरों को अब हम बारीक कद्दूकस करके तैयार कर लेंगे। कद्दूकस करने के बाद अब हमें चाहिए एक कटोरी गेहूं का आटा। अब हम इसी से बनाकर तैयार करेंगे हमारी चुकंदर की रोटी का आटा। तो उसके लिए अब हम एक बोल में एक कटोरी गेहूं का आटा डाल देंगे। गेहूं का आटा डाल देने के बाद अब हम इसमें एक कटोरी कद्दूकस किया हुआ चुकंदर भी इसी में डाल देंगे। डाल देने के बाद अब हम चुकंदर को आटे में इस समय अब हमें कोई पानी ऐड नहीं करना है। इस समय सिर्फ और सिर्फ हमें आटे में चुकंदर को अच्छे से मसल मसल कर एक कर देना है। आप देखेंगे कि जो सूखा आटा है वो भी हल्का पिंक कलर का आपको दिखाई देगा। तो अच्छे से अंगुलियों की हेल्प लेकर इसको मसल कर एक कर देंगे। अब हम पानी ऐड करेंगे धीरे धीरे, जितना ज़रूरत हो हमें थोड़ा थोड़ा पानी इसमें मिलाते चले जाना है और आटे को गूंथते चले जाना है। इस तरीके से थोड़े थोड़े पानी को मिलाते हुए हम आटा गूंथते चले जाएंगे। अब अच्छे से इसको मसलते हुए हम आटे को गूंथेंगे। और एक चीज़, जितना ज़्यादा वक्त हम आटे को गूंथने में लगाते हैं उतनी ही नरम रोटियां हमारी बनकर तैयार होती हैं। तो अच्छे से आटे को गूंथने के लिए वक्त लगाइए और अच्छे से इसको मसल मसल कर हम गूंथेंगे। आप देखेंगे जैसे जैसे हमारा आटा गूंथकर तैयार होने लगेगा इसका जो कलर है वो भी हल्का पिंक कलर का आपको दिखाई देगा। 15 मिनट के लिए इस आटे को हमें रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है। तो उसके लिए आप कोई भी छोटी सी कटोरी में इस आटे को डाल दीजिए। उसके बाद इसके ऊपर हल्का सा पानी लगाकर आप इसे दूसरे बर्तन से ढक दीजिए 15 मिनट के लिए। तो चलिए 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम रोटियों को बेलना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हम छोटी सी लोई तोड़ेंगे और छोटी छोटी बॉल्स बनाना शुरू करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा ऊपर से सूखा आटा लगा लेंगे इस बॉल पर और अब हथेली से चकले पर थोड़ा सा इसको दबाने के बाद इसको बेलना शुरू करेंगे। आप कोशिश करेंगे कि ज़्यादा प्रेशर आप इस आटे पर बिल्कुल ना लगाएं, रोटी को बेलने में आप बिल्कुल प्रेशर ना लगाएं, नहीं तो ये आपकी रोटी जो है वो टूटने लगेगी। तो आप बिल्कुल हल्के हाथ से रोटी को बेलना शुरू करें। धीरे धीरे बेलते हुए देखिए हमारी जो रोटी है वो बिल्कुल गोल बन रही है। तो देखिए रोटी बेलकर तैयार हो चुकी है। चलिए अब इसे सेकना शुरू करते हैं। तो सेकने के लिए अब हम मिट्टी का एक तवा लेंगे जिसको हम बिल्कुल धीमी आंच पर गैस पर चढ़ा देंगे। इस पर हम रोटी को इस तरीके से डाल देते हैं। इंतजार करते हैं रोटी का एक तरफ जैसे ही रोटी पक जाएगी तो हम इसको पलट देंगे।
उससे पहले हम जैसे ही ये हल्की हल्की सिकना शुरू होती है तो हम इंतज़ार करते हैं, जैसे ही ये सिकेगी हम इसको पलट देंगे। तो आप कोई भी रोटी बनाते हैं, आपके पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है, शरीर बहुत ज़्यादा गैस्ट्रिक है, आप कुछ भी खाते हैं आपकी गैस बन जाती है, तो आप कोशिश करिए कि अपने घर में जो भी रोटी बनाए वो मिट्टी के तवे पर ही बनाएं, क्योंकि मिट्टी के तवे पर जो रोटी हम बनाते हैं उससे हमारे पेट में कोई गैस नहीं बनती है, ब्लोटिंग वगैरह नहीं होती है। तो आप कोशिश करें कि आप घर पर मिट्टी के तवे का इस्तेमाल ही करें और इसको एकदम धीमी आंच पर ही रोटियां सेकें, नहीं तो ये मिट्टी का तवा आपका टूट सकता है। तो आप बिल्कुल हल्की आंच पर ही रोटियों को सेकें, तो आपका ये तवा भी नहीं टूटेगा और आपके पेट में गैस भी नहीं बनेगी। इस तरीके से मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गई कि जब हमने ये आटा गूँथा तो उसमें हमने कोई ऊपर से नमक नहीं मिलाया है, क्योंकि satvik roti में हम किसी भी तरीके का नमक आटा गूँथते समय हम कोई भी ऊपर से नमक नहीं मिलाते हैं। और उसके साथ साथ जब भी आप ये रोटी सेकें उसके बाद हम कोई घी वगैरह भी इसके ऊपर से नहीं लगाते हैं। तो आपको ये रोटी यूं ही सर्व करनी है बिना घी के, इस तरीके से। चलिए देखिए आपकी जो ये रोटी है वो सिक कर तैयार हो चुकी है। इसका जो कलर है वो हल्का हल्का गोल्डन कलर का हो चुका है। देखिए आपकी सुंदर सी चुकंदर की रोटी बनकर तैयार हो चुकी है, तो इसे एंजॉय करिए। चलिए अब बनाते हैं पालक की रोटी। उसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी पालक। इसे हम पीस कर फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हमें चाहिए एक कटोरी गेहूं, जिसे हम इस तरीके से बोल में डाल देते हैं। अब हमें जो पेस्ट बनाया था वो भी हम इसमें डाल देंगे। डाल देने के बाद इसको सेम प्रोसेस से गूंथना चालू करेंगे। ऊपर से हमने कोई नमक नहीं मिलाया है। इस तरीके से देखिए आटा गूंथकर तैयार हो चुका है। इसको अच्छे से मसल मसल कर हम मथेंगे ताकि ये जो रोटियां हैं वो नरम और मुलायम बने। तो देखिए आटा गूंथकर तैयार हो चुका है। इस तरीके से इसे अपने दोनों हाथों के बीच में ले लेंगे और इसको अच्छे से एक बॉल बनाकर तैयार करेंगे। और अब हमें क्या करना है, इसको आराम देना है 15 मिनट के लिए। तो इसको आप एक कटोरी में इसको रख दीजिए 15 मिनट के लिए। ऊपर से हल्का सा पानी लगाकर इसे किसी कपड़े से भी ढक सकते हैं या कोई और दूसरे बर्तन से इसे कवर करके 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। 15 मिनट हो चुके हैं। चलिए रोटियां बेलना शुरू करते हैं। तो उसके लिए छोटी लोई तोड़कर तैयार करेंगे इस तरीके से। अब सूखा आटा इसके ऊपर लगाकर थोड़ा बहुत प्रेस करते हुए हम चकले पे हल्के हाथ से प्रेस करते हुए इस रोटी को बेलना शुरू करेंगे। आप कोशिश करेंगे कि हल्के हल्के हाथों से ही रोटी बेलें। पालक की रोटी बेलने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत।
इस तरीके से देखिए हमारी रोटी बेलकर तैयार हो चुकी है। चलिए अब इसे सेकना शुरू करते हैं। तो उसके लिए हम इसको तवे पर डाल देते हैं। अब हम इंतज़ार करेंगे ये एक तरफ से जैसे ही सिक जाती है, तो जैसे ही ये एक तरफ से सिक जाएगी, बिल्कुल मंदी आंच रखनी है। इस चीज़ का वापस से रिपीट कर रही हूँ, धीमी आंच पर ही हमें इस्तेमाल करना है तवे का, ताकि ये टूटे नहीं और हमारी रोटी अच्छे से सिक जाए। हमें बिल्कुल धीमी आंच पर ही ये रोटियां बनाकर तैयार करनी है, नहीं तो हमारा तवा भी टूट सकता है। तो बिल्कुल धीमी आंच में ये रोटी सिक जाती है। जैसे ही एक तरफ से हम इसे पलट देंगे। आप देख सकते हैं रोटी का कलर कितना प्यारा आया है, रोटी कितनी अच्छे से सिकी है। तो अब हम इंतज़ार करेंगे कि ये दूसरी तरफ से भी जैसे ही सिक जाती है तो हम इसे फिर से पलट देंगे। पलटते हुए आप इसे कपड़े की हेल्प लेकर दबा दबा कर अच्छे से किनारे भी सेकिए, कोई किनारा कच्चा नहीं रहना चाहिए। जैसे ही ये रोटी सिक जाती है आपको अपने आप दिखने लगेगा, क्योंकि इसका जो कलर है वो लाइट गोल्डन कलर का आपको सुंदर सा कलर नजर आने लगेगा और इसमें से एक खुशबू आने लगेगी मीठी मीठी सी, जो कि आपको बताए कि ये रोटी जो है वो सिक चुकी है। देखिए ये हमारी पालक की रोटी बनकर तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी ज़्यादा सुंदर है। इस पे हमें कोई ऊपर से घी नहीं लगाना है। इसी तरीके से आप जो भी सीज़न की सब्जियां हैं उन्हें पीस कर और आटे में गूंथ कर इस तरीके से satvik roti बनाकर तैयार कर सकती हैं।
satvik roti गेहूं की रोटी से किस तरीके से अलग है? जो नॉर्मल रोटी बनती है वो पूरी तरीके से गेहूं के आटे की बनती है, जबकि satvik roti में हम 50% गेहूं और 50% ही सब्जियां मिलाते हैं। अब ये सब्जियां कौन-कौन सी होती हैं? हम पालक का इस्तेमाल कर सकते हैं, चुकंदर का इस्तेमाल कर सकते हैं, तुरई का इस्तेमाल कर सकते हैं, घिया का इस्तेमाल कर सकते हैं, धनिए का इस्तेमाल कर सकते हैं, या सीजन में जो भी कोई सब्जियां हैं उसका इस्तेमाल करके हम बना सकते हैं satvik roti. अब satvik roti आखिर हम क्यों खाएं और हम नॉर्मल रोटी जो गेहूं की जो खाते आ रहे हैं आखिर हम वो ही क्यों ना खाएं, हम इतनी मेहनत करें ही क्यों? तो आजकल की मॉडर्न लाइफस्टाइल में जहां हमें कोई मेहनत मजदूरी करने का काम नहीं है, हमारी लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा इजी है, हम सिटिंग जॉब करते हैं, बैठे बैठे आराम से हर काम करते हैं, तो जो गेहूं होता है वो हमारे पेट में आसानी से पचता नहीं है। अब जब ये पचता नहीं है तो हमारे पेट में ये पड़ा पड़ा सड़ता है। जब कोई भी चीज़ हमारे पेट में सड़ेगी तो आप खुद जानते हैं कि वो अपने आप ही नई नई बीमारियों को जन्म देगी, जिससे कि हमारा शरीर हमेशा बीमार रहता है। तो जब हम satvik roti बनाते हैं तो जब गेहूं में हम सब्जियों को मिलाते हैं तो ये रोटियां जो है हल्की हो जाती है, जिससे ये हमारे पेट में आसानी से पच जाती है। नॉर्मल गेहूं की रोटी को पचने में कम से कम 18 घंटे का समय लगता है, वहीं satvic जो रोटी होती है वो 9 घंटे में पच जाती है। यानी कि satvik roti को पचने में नॉर्मल रोटी से सिर्फ आधा वक्त लगता है, जिसकी वजह से ये हमारे पेट में सड़ती नहीं है। दूसरी चीज, अगर आपको बीपी रहता है, कोलेस्ट्रॉल रहता है, खून की कमी है आपके शरीर में, आंखें बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, बाल झड़ रहे हैं, स्किन पे कोई ग्लो नहीं है, या फिर अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं, वजन है जो कम होने का नाम नहीं ले रहा है, तो अगर कोई पर्टिकुलर डाइट भी अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो उस डाइट में भी आप इस satvik roti को ऐड कर सकते हैं और